हे गाईस तो अभी दो हफते भी नियुए बालवीर रिटन्स को शुरू है और अभी से बहुत ज़्यादा एक्शन और टरंस और ट्विस्ट दिखाया जा चुके हैं बालवीर रिटन्स में वाला है क्योंकि दोस्तो तिमनासा सारी परियों को एक ऐसी जगा पर ले जाएंगी जहां पर तिमनासा की तो सारी पावर काम करेगी लेकिन दोस्तो जो बालवीर की शक्ति होंगी या किसी दूसरे बंदे की शक्ति होंगी वो काम नहीं करेंगी तो गाईस अब यहाँ पर द तिमनासा के बीच में लड़ाई होगी तो पता चलेगा किसका पहलेड़ा भारी होने वाल है। गश्ट मुझे ऐसा लगता है कि बालवीर तो काफी ज़्यादा शक्ती हीन हो चुका है। उसके अलावा जो शोरे हैं उसमें बहुत ज़्यादा पावर्स हैं। तो शोरे हैं वहाँ से निकाल सकता है और आई थिंक तिमनासा कुछ ना कुछ ऐसा कर देगी जिनकी वज़से जो बालवीर या परियां हैं उनको काफी ज़्यादा नुकसान होगा और तभी जो नए बालवीर की जरूरत है वो ज़्यादा हो जाएगी कि यार अब तो हमें ब बालवीर का उत्रादिखारी चाहिए ही चाहिए क्योंकि भूरी शक्ति आए तो बहुत ज़्यादा पावर्फिल हो चुकि हैं तो खेर गाईज यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग होगा यह देखना कि जो शोर है और बालवीर है वो परियों को कैसे छुड़ पूर बताना वीडियो पसने तो आए तो यह को लाइक जरूर कर देना अभी तक भी अपने बोल्यवी टोक चैनल को सबस्क्राइब निनक किया नीचे ही लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसके साथ बेल आइकन दोनों को जरूर पैस कर देना तक कि आप आनेवाल इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में